खाना दन्नाहा छेत्र का रहनी वाला एक पीड़ित परवार एक शब्तह पूर्ब हुई मौत के मामली में हत्या का मुकदमा दर्जगर्णी की मांग को लेकर पुलिस दिक्षक कार्याले पहुँचा और यहां पुलिस दिक्षक को एक शिकायती पत्र दिया है पुलिस दिक्षक कार्याले पर मौजूद यही वह पीड़ित परवार है पीड़ित परवार की शंगीता पत्नी मनोज उर्फ इंद्र जीत निवासी खास्तनाहार ने पुलिस दिक्षक कार्याले पर एक शिकायती पत्र दिया है पिड़िता शंगीता ने बताया है कि 13 जुलाई समय करीब 10 बजे पिड़िता का पती घर पर तभी पिड़िता की गाउं की बिपुल, पुत्र मनोजुबा, शिवम, पुत्र संजय, बंसंजी, पुत्र मंगूलाल के साथ दुआ गयात विक्ति आया और उसके पती को खेदो की कहकर ले गए, जिसके बाद काफी समय बीतने पर पती बापस नहीं आया, तो पिड़िता ने अपने बच्चों के साथ खोजबीन करना शुरू कर दी, पर उसका कोई पता नहीं चला, वह अपने बच्चों के साथ बापस घर आ गई, सुबह करीब 5 बजे उसके पती की कि बावजूद भी पोलिस ने अभी तक हत्या के मामने में रिपोर्ट दज नहीं की, जिसके चलते पिड़ित महिला अब वेहत परिशान है, और पिड़ित महिला ने पुलिस तिक्चक कालेले पर पहुँच कर अपनी व्यताता को सुनाई, और क्या कुछ बताया है, अब ज मंगुला के लड़के और मिसला इनके हमारे वेट के लड़के लड़के विबबल और संजय लड़के सिवं, तीनों लोग आए जाकि इनको चासी खेत में बेज़तों, गाएं खेत में लगी हैं, तो वहां से मितला जाकि उनको लेके गए चलेगे दो आजमी थे तो अज़ अज़ख वेरे में घरसे फोड़ी दूर पड़े तो हमने देखा गम तरब इनको थाही नहीं, तो सब लोग न पताया कि मतलब कि लिखा मड़े पड़े पर पिर पुलेसी सिकायत कि पुलेस मतलब आई ही तो बिस ने किका है इसके एक्सिजेंट है और रजका मतलब कुछ ह आप के फायर हुई कि नहीं हुए कि नहीं हुए कि अधाने वाले का रहे हैं इसकी जांच कर रहे हैं जांच कि आजब आज ची दिन हो गए चाहर ही नहीं है